तीस हज़ार के नीचे अगर आप कोडिंग लैपटॉप लेना चाहते हो तो आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। एंड मैं आपको पहले ही बता दूं, अगर आप मेरा पर्सनल ओपिनियन लो, मैं तो आपको यही कहूँगा कि पैसे बचाओ और चालीस पैंतालीस हज़ार मिनिमम स्पेंड करो। लेकिन फिर भी अगर आपका टाइट बजट है, आप तीस हज़ार के आसपास ही कोडिंग लैपटॉप लेना चाहते हो, प्रोग्रामिंग लैपटॉप लेना चाहते हो, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए आपने एंड तक देखनी है। पांच लैपटॉप आपको बताऊंगा, लेकिन आपको ये भी बता के जाऊंगा कि अगर आप उन पांच में से नहीं लेना चाहते तो किन चीज़ों का आप ध्यान रख सकते हो ताकि आप अपने लिए खुद एक अच्छा और बढ़िया कोडिंग लैपटॉप निकाल के ला सको। तो चलिए वीडियो के साथ आगे बढ़ते हैं एंड आपको बढ़िया बढ़िया लैपटॉप दिखाते हैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। पहले कुछ चीज़ों की बात करते हैं कि अगर आपने खुद अपने लिए कोडिंग लैपटॉप ढूंढना है तो आपने किन चीज़ों का ध्यान रखना है। देखो, सबसे पहली चीज़, तीस हज़ार के आसपास मिनिमम आठ जी बी वाला लैपटॉप ढूंढना। अगर किसी भी लैपटॉप में चार जी बी रैम है उसको गोली मार दो, उसको नहीं लेना, क्योंकि बेसिक कोडिंग भी अगर आप करोगे किसी नॉर्मल इंटेलीजे या इक्लिप्स जैसे सॉफ्टवेयर यूज़ करके या पाइथन के लिए वी एस स्टूडियो या कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो, तब भी आपको मिनिमम आठ जी बी रैम मैं रिकमेंड करूंगा। और दूसरी चीज़, आपने एक्सपेंडेबल रैम वाला ऑप्शन लेना है। आपको सोलह जी बी से ज़्यादा एक्सपेंडेबल ऑप्शन तो नहीं मिलेंगे तीस हज़ार के, बट आपने वो कंसिडर करना है। तीसरी चीज़, एस एस डी होनी चाहिए लैपटॉप में। अगर एस एस डी नहीं है लैपटॉप में, मत लो उस लैपटॉप को, बहुत पछताने वाले हो आप उसके बाद। अगली चीज़, कोशिश कीजिए कि आपकी डिस्प्ले मिनिमम फुल एच डी तो आपको मिले ही मिले। अगर आप क्योंकि कोडिंग करोगे, you I designs थोड़ा उस पर काम करोगे, तो आपको फुल एच डी रेजोल्यूशन में टेस्टिंग करनी पड़ सकती है, या फुल एच डी रेजोल्यूशन आपको हेल्प करेगा अपनी डेवलपमेंट करने के लिए भी। लास्ट चीज़ जो मैं आपको बोलूँगा वो है बैटरी बैकअप। आपको बैटरी बैकअप ज़रूर अच्छा लेना है। एंड हाँ, प्रोसेसर के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। ये मैं भूल गया, बट मुझे लगा ये हो सकता है कि ऑब्वियस चीज़ हो, बट ऑब्वियस नहीं है। प्रोसेसर आपका अच्छा होना चाहिए। अब चलिए लैपटॉप के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं सबसे पहले लैपटॉप की। तो इस लिस्ट में हमने सबसे पहले रखा है Lenovo IdeaPad, जो आपको थर्टी फाइव थाउजेंड में मिलता है। एंड इसमें आपको Intel Core i3 मिलता है, ट्वेल्व जनरेशन प्रोसेसर, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी मिलती है, आठ जी बी की रैम मिलती है, जो आप फ्यूचर में सोलह जी बी तक एक्सपैंड कर सकते हो। इंटेल यू एच डी के ग्राफिक्स, 15.6 इंचज़ की डिस्प्ले है, फुल एच डी, विंडोज़ 11 मिलेगा, 45 वाट आवर की बैटरी जो कि 10 घंटे का बैटरी बैकअप आपको मिनिमम दे जाएगी। वाईफाई, ब्लूटूथ, यूएसबी, HDMI, webcam, ये सारे फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इसमें वेबकैम भी है दोस्तों, विंडोज़ 11 है, out of the box, battery backup laptop को बहुत अच्छा है। And on top of that आपको out of the box पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी मिलती है। तो ये सारी चीज़ें इस लैपटॉप को एलिजिबल बना देती है अगर आप तीस हज़ार के आसपास लैपटॉप ढूंढ रहे हो कोडिंग के लिए। I know थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा है, बट ये उस टाइम का प्राइस है जब मैं वीडियो बना रहा था, बट जनरली मैंने देखा है कि तीस इकतीस हज़ार में मिल जाता है आपको, ठीक है दोस्तों। अगला लैपटॉप जो इस लिस्ट में हमारे पास है वो है Acer Extensa 15, जो थर्टी फोर थाउजेंड में मिलता है। इसमें Intel Core i3 twelve generation मिलेगा जो थ्री पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ स्पीड के साथ आता है, आठ जी बी रैम है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी है, इंटेल यू एच डी मिलेगा, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस की डिस्प्ले मिलेगी, full H D, Windows 11 home मिलेगा, थर्टी सिक्स वाट आवर की बैटरी मिलती है, छह घंटे का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा। उसके बाद आपको wifi, Bluetooth, USB, HDMI, webcam जैसे फीचर्स तो देखने को मिल ही जाएंगे।
तो ये भी लैपटॉप अच्छा है बजट के हिसाब से, बट हाँ आप पूरी लिस्ट को देखिए उसके बाद ही डिसीजन बनाना। एंड आपको डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स मिल जाएंगे, तो किसी भी लैपटॉप को लेने का मन कर जाए तो उस उन्हीं लिंक से बाय करना, उससे चैनल की भी सपोर्ट हो जाती है एंड हमारे रिसर्च एंड हमारे एफर्ट्स को भी थोड़ा एप्रिसिएशन मिल जाती है। अगला लैपटॉप जो हमारे पास लिस्ट में है दोस्तों वो है MSI Modern 14, 29,000 के आसपास इसका प्राइस आपको देखने को मिलता है। प्रोसेसर i3 11 जनरेशन है, आठ जी बी रैम है जो फ्यूचर में आप सोलह जी बी तक एक्सपैंड कर सकते हो एंड पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी भी मिल जाती है। इंटेल ग्राफिक्स है यू एच डी, फोर्टीन इंचज़ की डिस्प्ले है full H D, Windows 11 home, thirty nine point five watt hour battery, दस घंटे का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा। Bluetooth, WiFi, U S B, H D M I ports, webcam भी आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर आप स्ट्रिक्टली अंडर थर्टी थाउजेंड खरीद खर्चना चाहते हो then this is the laptop for you. And इसका जो डिज़ाइन है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा आपको अट्रैक्ट करने वाला है, बहुत मिनिमल है, बैकलिट सपोर्ट भी मिल जाता है एंड उसके बाद आपको जो एस्पेक्ट रेशो है स्क्रीन की वो भी अच्छी मिलती है। अगला लैपटॉप जो हमारे पास लिस्ट में है दोस्तों वो है Asus Vivobook 15, 33,000 का आपको ये लैपटॉप देखने को मिलता है। Intel Core i3 11 generation, आठ जी बी रैम, फ्यूचर में आप सोलह जी बी तक एक्सपैंड कर पाओगे, पाँच सौ बारह G B S S D, Intel U H D, fifteen point six inches की डिस्प्ले, फुल एच डी रहने वाली है, Windows 11 home, forty five watt hour की बैटरी, छः घंटे का बैकअप मिलेगा आपको, WiFi, Bluetooth, U S B, H D M I type C भी मिलता है इसमें एंड वेबकैम भी आपको मिल जाएगा देखने को। तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन बन जाता है लैपटॉप का। सारे ही एक जैसे लैपटॉप हैं जो बेस्ट अवेलेबल थे वो मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिए हैं, लेकिन मैंने आपको टिप्स दे रखे हैं तो वो टिप्स आपको हेल्प करेंगे अगर आप खुद भी चूज करना चाहते हो। लास्ट लैपटॉप HP 14s जो कि आपको 33,000 के आसपास देखने को मिलेगा। सेल्स एंड ऑफर्स होगी तो आराम से 30,000 का ले पाओगे आप। इसमें आपको i3 11 जनरेशन ही देखने को मिलेगा, आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी की S S D, Intel U H D, but हाँ फोर्टीन इंचेस की डिस्प्ले मिलेगी बट फुल एच डी रहने वाली है। Windows 11 home, forty one battery, forty one watt hour की बैटरी जो कि सात घंटे का बैटरी बैकअप आपको दे देगी। WiFi, Bluetooth, U S B, H D M I, type C, webcam, M S Office 2021 भी देखने को मिल जाता है। So if you are one of those user जिसको Microsoft Office out of the box चाहिए एंड वो थोड़ा से पैसे ज़्यादा स्पेंड कर सकते हैं थर्टी थाउजेंड से, then this is the laptop for you. So ये सारे लैपटॉप जो मैंने आपको बताए, अगर आपका बजट टाइट है तो आप इसमें मिनिमम कोडिंग एंड प्रोग्रामिंग आराम से कर पाओगे। बेसिक लेवल की, देखो मैं हाई लेवल की प्रोग्रामिंग की गारंटी नहीं दे रहा हूं कि अगर आप एंड्रॉयड स्टूडियो चलाओगे उसमें बड़े-बड़े एमुलेटर्स एंड ये सब कुछ चलाओगे तो उसमें आपको प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन बेसिक लेवल की कोडिंग जो वेब एप्लीकेशंस आपने बनानी है, IntelliJ, Android Studio minimum and then आपने इक्लिप्स से विजुअल स्टूडियो जैसे आईडीज़ यूज़ करने हैं तो वहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी फॉर श्योर। तो आई होप आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी होगी। ऐसा और कंटेंट देखने के लिए चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कर दीजिए जो भी बंदा लैपटॉप ढूंढ रहा है under thirty thousand, around thirty thousand for programming and coding. आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में फिर किसी ऑसम कंटेंट के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, thanks a lot.